एलो एब्रीवन वेलकम है आप सबीका अपके अपने ही चैनल तरुवाटिका में यह मोगरा के और हिबिसकस के प्लांट हैं काफी दिन से मेरे पास आये रखे थे जिफ्टेड प्लांट हैं यह मैं खरीक के नहीं लेकर आई थी तो बहुत दिन से पैंडिंग था यह मेरा काम मैंने सुचा आज मैं यह लगा लेती हूँ हो तो पहर होने से पहले क्योंकि फिर दूब आ जाती है तो चाया में रखने पड़ते हैं तो इसी कि मैं वीडियो आप से शेयर करूंगी कि आज मेरा गार्डन का क्या काम था और गार्डन में मैंने क्या किया हालांकि यह वली मैंने पहले भी दिखा रखी है कि कैसे रिपोर्टिंग करनी है हिबिसकस की और इसकी मोग्रा के तो उनका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में बॉक्स में देखूंगी आप जाके देख सकते हैं लिंक पे क्लिक करके और कुछ हल्टा पल्टी करनी पड़ती है अगर आप नए पोट नहीं लाना चाहते तो गार्डन में ही कुछ जुगार करके इधर से उदर करना पड़ता है तो यही सब करके मैंने चार पोट निकाले हैं लिटा पल्टी करके ताकि क्या है कि गार्डन में एक तो जगह नहीं है इतनी जगह होनी चाहिए बहुत बड़ा गार्डन हो गंले खाली है यह खाली है यह एक पार्ट और जो गंलों यूज वादार का यंवानों फिराव यूजू गार्डन सोयल त्यार मीडिया जो है वो मैंने त्यार किया है और दिखाती हूं मैं आपको रिपोर्ट करके और बस थोड़ा सा और इसी के साथ ही मैं आपको वैसे तो रूटीन वर्थ है ये बट आपसे बाते करती रहूंगी और टो कि रहें जो मेरे ब्लांट है आपको बते करती करते रिपोर्ट भी हो जाएंगे तो बस यही है कि अगर्फ यहीं है कि अगर आप का तोर चip वी इंटरस्ट है ग शर्ज चाहएं गार्जनीं में तो आप अपने आप भी प्लांत्री haven को लगा सकते हैं अगर आपको पास औ तो अपना आसपास नियरबाई होते ही हैं पोट बेचने वाले आप महां से खरीच सकते हैं और कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है प्लांट को लगाना जिसके लिए कई बारी हमारे फ्रेंड जो होते हैं वो माली पे डिपेंड करते हैं बट मैं तो फ्लांट रिपूट करने के लिए किसी भी माली पे डिपेंड करना पसंद ही नहीं करते हैं और अच्छा लगता है अगर आपके लगाए हुए प्लांट चल जाते हैं कोई गड़बड नहीं होती है तो बहुत अच्छा लगता है तो यह सोयल पहले ही वेल्डेन है मैंने आपको बड़ा यूजड सोयल है यह और इसमें वेल्डेन करने के लिए मैंने ऐसा कुछ नहीं डाला है बस गोपरखाद नाले है क्योंकि थीज़ी गोपर खाद पहले जो डल जाते है डिपोर्टिंग की काइन तो ठीक रहता है कि और कभी भी रिपोर्टिंग करते हो आप तो उसको रिपोर्ट करके प्लांन के लिए और फिर दूप का प्लांट है है तो आप उसको दूप में रख्थें जैसे यह फ्लावरी प्लांट है तो आफ्टर वन वीक या पांचम में इसको दूप में रख दूँगी जब ये चल पड़ेगा अच्छे से करते हैं तो थोड़ा शोक में आ जाता है इसका मतलब यह नहीं है कि आपका जो प्लांट है उसके पते मुर्धाय मुर्धाय होते हैं कि आपका प्लांट अच्छे से नहीं लगा यह यह फिर खराब हो गया आपको इसमें रेगुलर वाटरिंग करते रहिए और थोड़ा लेट हो जाएगा बस इसको ज्यादा डिस्टर्ब ना करते हुए देखे बिल्कुल रेटी लिए मिटी ऐसे हैं ऐसा रच्छे लेवल थोड़ा सा कि उसमें वाटरिंग के लिए स्पेस हो जाए और इसको फिर फिल करते हैं मिटी से कुछ भी नहीं होता प्लांट को रिपोर्ट करने में लोग इतना अपना पैसा खाम खाई में हमाली को दे रहते हैं इतने में तो हम अपना कोई और न्यू प्लांट लाके लगा सकते हैं गार्डन एड कर सकते हैं इसको टैप कर लीजिए ताकि जो एर वेक्ष्यूम एर जो बने हुए है एर स्पेस है वो हर जिजए मिटी पहुंच जाए एर स्पेस ना रहते हैं कुछ भी नहीं करना होता है यह देखें मैं यहां तक मिटी फिल करिये का कि इतना जो पानी है पानी के लिए स्पेस हो बस अब मैं इसको दूप में रखूंगी दूप में सोरी चाया में रखूंगी और ऐसे ही मैं आपको सभी लगा के दिखा देती हूं टोटल यह प्लांट्स मैंने लगाए हैं आप देख सकते हैं वैसे तो अवोईड करना चाहिए इस मौसम में प्लांट्स लगाने का रिपोर्ट करने का लेकिन क्या है अगर सुबह के टाइम रिपोर्ट करा जाए ठंडे ठंडे या शाम के टाइम तो कोई दिक्त नहीं होत है तो और इसके साथ ही अगर कई स्टैंप भी हम लगा सकते हैं जैसे इसकी है कल मैंने परसो मैंने जो वीडियो आप से शेयर करी थी कोलियस की इसकी कटिंग तो कभी भी चल सकती है नहीं तो कटिंग लगाने का बैस्ट जो मौसम है वो बारिश का टाइम ही होता है या फि है तो इस तरह से अगर हमार कुछ अमर्जैंसी है या बहुत दिन हो गए है प्लांट लाए हुए और आपके प्लांट ऐसे खतम भी हो सकते हैं रखे रखे क्योंकि मेरा एक प्लांट बिल्कुल सूख गया है बट वह मैंने लगा दिया है देखी जाएगी अगर उसमें और ग्रोथ होती है तो लेकिन पहले के जो पत्ते से वह बिल्कुल खतम हो चुके हैं क्योंकि जो थैली आती है यह बहुत छोटा स्पेस होता है और कई परी रूट्स भी इसमें एक्सपोज होती है अच्छी तरह से लगे हुए नहीं होते हैं नर्सरी से जब हम लेके आते हैं उसकी रूट्स एक्सपोज होनी शुरू हो जाती है और हलंकि मेरे गार्डन में बहुत कम धूप आती है और कभी भी उन जो हम नर्सरी से प्लांट पर्चिज लेकर करके आते हैं कभी भी उनको धूप में नहीं रखना चाहिए लाके छाया में ही रखना चाहिए जब आप रिपोर्ट करेंगे तब तक तो इस तरह से धूप का जो असर है वह उन पर नहीं होगा और आपका प्लांट अगर आप और दो दिन बाद करते हैं रिपोर्ट तो कोई दिक्कत नहीं होगी कोई नुकसान नहीं होगा तो देखे यह जब मैं लेके आई थी तो मेरे यह और वीडियो बहुत ज्यादा लंबा हो जाएगा बाते करते रहेंगे बाते कभी खतम नहीं होती हैं इसी के साथ ही वीडियो का एंड करते हैं जो फर्स टाम चैनल पर है उनसे रिप्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करके जाएं अगर आपको थोड़ा सा भी अपडेट के लिए फिर मिलते हैं जाएंगे तब ही आएंगे नेक्स टैम और इसी के साथ ही वीडियो का एंड करते हैं अब मैं इन में वोटरी करूंगी और इनको इधर ही सरका दोंगी चाया में और यहां से साफसफाई क्लीनिंग करूंगी जो एक्स्टा मिटी बच क्या टिए करूंगी ने से ग मृत अषा हमें आएंगे रेंगे आचेंगे तरे यहां में ही अवादında साफ़ी करूंगी चाह हैं आएंगे लब काय और इनको चाया आएंगे ताकशचस अबसे पासा ही बासेजां ईमसें